बीजेपी सांसर्थ प्रग्या ठाकूर एक बार पर मुश्किलों में है और उन्होंने अपने बयान पर अब सपाई दी है उन्होंने ट्विटर पर लिखा है कि कभी कभी जूट का बवंडर इतना गहरा होता है कि दिन में भी रात लगने लगती है लेकिन सूर्य अपना प्रकाश नहीं खूता पलभर के बवंडर में लोग भ्रमित ना हो सूर्य का प्रकाश स्थाई है तो सब्ती यही है कि कल मैंने ओधन सिंग जी का अपमान नहीं सहा बस तो यह ट्विट अपनी सफाई में साध्य प्रग्या ठाकुर की तरव से तो जिस तरह से स्पी जी डिबेट के दौरा लोग सभा के अंदर उन्होंने कहा कि देशभक नातुराम गोट से को ठहराया उसके बाद एक बार फिर विवादों में पसी हुई है जिसके चलते हुने रक्षमंत वाले की कमेटी से भी अटा दिया गया और अब ये बाद भी सामने सूत्रों के बाले से सामने आ रही कि पार्टी से भी उनको निकाला जा सकता है लेकिन अपने इस बयान पर किस तरह से सफाई दी गई है इस ट्विट के जरीए आप देख सकते होने का है कि कभी कभी जूट का बवंडर इतना गहरा हो जाता है कि दिन में भी रात लगने लगती है लेकिन सूर्य का अपना प्रकाश इस्थाई होता है और सत्य यही है कि कल मैंने उदम सिंग का अपमान नहीं सहा तो यह वो ट्विट है जो साथ भी प्रग्या सिंग ठाकुर की तरह से किया गया और यह पहली बार नहीं है कि वो अपने बयानों के चलते इस तरह से विवादों में पसी हो अक्सर वो इसी तरह से बयान बाजी करती है उससे पहले भी नातुराम गोटसे को देशबक्त उन्होंने कहा और उन्होंने कहा कि देशबक्त है और है और रहेंगे तो यहाँ पर जिसके बाद प्यमोदी ने उनके इस बयान को लेकर सक्त टिपड़े भी की थी लेकिन सवाल यही खड़ा हो जाता है कि आखर इतनी सक्ती के बावजूद भी क्यों बार बार साथवी प्रग्या इस तरह के बयान दे जाती है जो कहीं न कहीं बहस का कारण बन ज आता है तो यह वो ट्विट है जिस पर अब सफाई साथवी सिंग प्रग्या ठाकुर की तरह से दी गई है इस ट्विट के जरिये उन्होंने कहा है कि कभी कभी जूट कभवंडर इतना घहरा होता है कि दिन में भी रात लगती है और सूरे का प्रकाश स्थाई होता है